सब्सक्राइब कीजिए मेरे Hindi Technical Hub को और इस बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि मैं जो भी नई वीडियो डालूं वो सबसे पहले पहुंचे आपके पास।
Hello friends, good afternoon. आज का वीडियो दोस्तों उन लोगों के लिए जो CNC Programming सीखना चाहते हैं, सीख रहे हैं, लर्नर हैं, स्टार्टिंग करिए, उन लोगों के लिए है, उन लड़कों के लिए है। तो दोस्तों वीडियो बहुत अच्छी है, बहुत इंटरेस्टिंग है, सिर्फ आपको अच्छे से ध्यान देना है, ध्यान से वॉच करना है। तो जो आज का जो जी कोड है दोस्तों वो है G01। G01 के ऊपर ही वे वीडियो है और वीडियो अपने दोस्तों को भी शेयर करें जो लड़के सीखना चाहते हैं। G01 के ऊपर वीडियो दोस्तों, ये एक में स्केच है मेरे पास, सिंपल स्केच है 100 डायमीटर का और 80 एम एम आगे से डायमीटर है और पं-, 15 एम एम इसका स्टेप है और 30 एम एम में इसका टेपर है। 50 एम एम दोस्तों ये स्ट्रेट है और यहाँ से चक्के में पकड़ा हुआ पीस, और बहुत सिंपल है दोस्तों, आप समझ जाओगे कि G01 क्या है। ये मेरा टूल है, ये टूल DNMG का भी हो सकता है, WNMG का, कोई भी टूल जो आपके पास हो, CNMG, WNMG, TNMG या VNMG। और दोस्तों मैं सजेस्ट करूंगा WNMG का आप टूल लगाएं। WNMG का टूल बहुत अच्छा परफॉर्म करता है इस तरह के आइटमों में, जहाँ फेसिंग करना हो या स्टेप टर्निंग करनी हो वहाँ पर। तो फ्रेंड्स ये मेरा प्रोग्राम नंबर है 1 नंबर O zero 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 one. ये प्रोग्राम दोस्तों फानुक के लिए है। फानुक में ही ओ सीरीज के प्रोग्राम आते हैं, फानुक का, फानुक और, और इससे रिलेटेड जैसे अपना मजाक का है, मित्सुबिशी का है, ये सारे के सारे फानुक बेस होते हैं दोस्तों। फानुक बेस जो सिस्टम है वो सारे के सारे ओ नंबर से ही स्टार्ट होते हैं। तो दोस्तों ड्राइंग अच्छे से आप देख लो, वॉच कर लो। 100 एम एम का डायमीटर है रोड का। इस रोड पे एक स्टेप टर्निंग करनी है और एक टेपर निकालना है, फिर स्ट्रेट करना है। 15, 30 और 50 इसकी लंबाई है। टोटल लंबाई होगी इसकी अस्सी, नाइन्टी फाइव। नाइन्टी फाइव का लंबा पीस है, इसी को अपन को बनाना है। तो सबसे पहले दोस्तों एन टेन डाला मैंने। एन टेन लिखो या एन वन लिखो या ना लिखो, कोई फर्क नहीं पड़ रहा।
उसके बाद maximum spindle speed G fifty maximum spindle speed के काम आता है। एस पंद्रह सौ इसकी मैक्सिमम जो इस आरपीएम आएगी पंद्रह सौ है। और टूल नंबर यहाँ कैंसिल कर दिया T zero one zero zero और M forty two, M forty two या एम फोर्टी टू कन्वेयर का कोड भी हो सकता है, एम कोड मायने रखते था। उसके बाद G ninety six S one eighty M three, यह कटिंग स्पीड है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है देना। एम थ्री क्लॉकवाइज अपना स्पिंडल चलेगा। सबसे पहला G00 और G01 दो के ऊपर ही ये प्रोग्राम है। G zero X hundred point five Z पाँच, हंड्रेड पॉइंट फाइव पॉइंट फाइव इसको प्लस लेके और जेड पाँच में यहाँ लेकर आए हैं। और टूल नंबर एक जीरो वन जीरो वन है, टूल नंबर एक ऑफसेट नंबर एक और एम जीरो एट। बहुत सिंपल है दोस्तों, आप ऐसे वीडियो देखें ताकि आपको बहुत इजीली समझ में आ जाए और अच्छे से आप सीख सके CNC programming. M eight coolant का कोड है एम जीरो एट। फिर G zero one Z minus ninety five, ninety five का पीस था लंबा इसलिए जी नाइन्टी फाइव दिया और एफ जीरो पॉइंट टू फाइव की फीड है। फिर जी जीरो यू टू दो एम एम ऊपर और जेड में पॉइंट फाइव उठा के एक यू का मतलब दो एम एम एक्स में है और जेड पॉइंट फाइव पे चले गए बाहर। फिर फेसिंग करा इसको G zero one X minus one point five, one point six F zero point two minus में इसलिए गए दोस्तों आगे पॉइंट ना रह जाए टूल का टिप नहीं आए इसलिए एक्स माइनस वन पॉइंट सिक्स लिया है। फिर जी जीरो एक्स पचानवे एक्स नाइन्टी फाइव लेके डब्लू वन कर दिया। डब्लू वन करने के बाद G zero one Z minus thirty seven point three लिया, एफ जीरो पॉइंट टू फाइव, ठीक है, thirty one thirty seven point three लिया टेपर में जाने के लिए, और टेपर में क्या स्ट्रेट लगाया है नाइन्टी फाइव में। फिर एक्स हंड्रेड ले लिया और जेड माइनस फोर्टी फाइव पॉइंट फाइव, ये अपना टेपर में जाएगा। फिर जी जीरो जेड वन बाहर ले लिया, जेड वन बाहर लेने के बाद एक्स नाइन्टी गए, एक्स नाइन्टी पे मैंने कट लगाया G zero one Z minus twenty nine point eight पे, फिर टेपर में चला दिया X ninety five Z minus thirty seven point three. उसके बाद G zero Z one, G zero Z one लिया बाहर आ गए, फिर एक्स एट्टी फाइव पे लिया। पाँच पाँच एम का दोस्तों कट ले रहे हैं, पाँच पाँच एम के कट में कोई दिक्कत नहीं है, फीड वही रहेगी F zero point two five. G zero one Z minus twenty two point three, फिर टेपर है X ninety Z minus twenty nine point eight. उसके बाद G zero Z one X eighty point five, फिर G zero one Z minus fifteen point five five और X eighty point eighty five point zero Z minus twenty two point three, ये टेपर मार गया। अब दोस्तों ये रफ का टूल चल गया। रफ का टूल चलने के बाद एक फिनिशिंग का टूल चलाना है। फिनिशिंग के टूल के लिए दोस्तों जी जीरो एक्स दो सौ जेड दो सौ पे चले गए और फिर T zero one zero one ये टूल का ऑफसेट कैंसिल कर दिया और यहाँ M zero one optional stop लगा दिया। M zero one optional stop का कोड है। उसके बाद दोस्तों एन ट्वेंटी फिनिशिंग टूल है T zero three zero three का और जी फिफ्टी एस दो हज़ार T zero three zero zero G ninety six S दो सौ एम जीरो थ्री। ये फिनिशिंग के लिए अपन यूज कर रहे हैं टूल को, कटिंग स्पीड ज़्यादा रखेंगे। उसके बाद जी जीरो एक्स पिचासी जेड फाइव आगे T zero three zero three M zero eight. उसके बाद दोस्तों जेड जीरो आएंगे, जेड जीरो पे आके टूल को फेस करेंगे फिर से फिनिशिंग से, फिनिशिंग टूल से। वो टूल भी आप डब्ल्यू एन जी ले सकते हो, टी एन एम जी का टूल ले सकते हो। इंसर्ट का 93 डिग्री में ही लेना है, डिग्री ज़्यादा नहीं होनी चाहिए दोस्तों, 93 डिग्री का टूल सफिशिएंट होता है ऐसे कामों के लिए। फिर G zero X eighty Z three और फिर जी फोर्टी टू लगाया मैंने यहाँ पे, जी फोर्टी टू लगेगा दोस्तों, राइट हैंड साइड में टूल है तो इसलिए जी फोर्टी टू ही लगेगा। तो ये G zero G zero one के कोड है जो आपको बता रहा हूँ बहुत अच्छे से, जी फोर्टी टू जेड वन, ठीक है। तो G zero one Z minus पंद्रह फिनिशिंग का टूल है, G zero one Z minus पंद्रह F one point one five point one eight है यहाँ पे। और फिर टेपर की लाइन है X hundred Z minus forty five Z minus ninety five और फिर जी फोर्टी कैंसिल करना है, जी फोर्टी टू को कैंसिल करना है जी फोर्टी से, तभी अपना टूल वापस आएगा। तो G forty two, G forty two को कैंसिल करता है जी फोर्टी या जी फोर्टी वन को भी कैंसिल करता है G forty U two W one, ठीक है। और फिर जी जीरो एक्स दो सौ जेड दो सौ T zero three zero three और यहाँ पे टूल ऑफसेट कैंसिल कर दिया, M nine M zero nine डाल के कूलेंट ऑफ कर दिया और फिर डाल दिया M30 प्रोग्राम एंड के लिए।
तो दोस्तों ये प्रोग्राम बन जाता है। प्रोग्राम बनने के बाद इसमें कुछ कोड है जो मैं आपको बता रहा हूँ। जी फिफ्टी ये मैक्सिमम स्पीड है स्पेंडल की, मेन स्पेंडल की। मेन स्पेंडल एक ही होता है टर्निंग सेंटर के अंदर, तो ये मैक्सिमम स्पेंडल स्पीड है। जी नाइन्टी सिक्स कटिंग स्पीड होती है दोस्तों, कांस्टेंट सरफेस कटिंग स्पीड या स्पीड कंट्रोल कमांड है जी नाइन्टी सिक्स। तो ये जी फिफ्टी या जी नाइन्टी सिक्स ये दोनों देने जरूरी है। आज जो जी ओ आई मेट सीरीज है उसमें आ रही है अपनी जी नाइन्टी टू, और ओ I T F जो नया लेटेस्ट फानुक का है उसमें जी फिफ्टी ही आ रहा है। तो जी फिफ्टी का आप ध्यान रखें। जी फोर्टी कंपनसेशन कैंसिल के लिए है और G forty two right hand compensation के लिए यूज किया जाता है दोस्तों। जी फोर्टी वन लेफ्ट के लिए और G forty two right के लिए कंपनसेशन में यूज आता है, नोज रेडियस कंपनसेशन होता है, और जी फोर्टी अपना कैंसिल के लिए होता है। तो, तो, तो दोस्तों मैं आशा करता हूं कि आप इस वीडियो को या इस वीडियो के माध्यम से आप समझ गए होंगे कि G00 और G01 code का कहाँ और कैसे यूज करना है। G01 maximum rapid travel के काम आता है और G01 आपका स्ट्रेट या चैम्फर वैल्यू जहाँ दिया जाता है वहाँ काम में लिया जाता है। तो चैम्फर वैल्यू चैम्फर के लिए भी आप दे सकते हो या आप स्ट्रेट टर्निंग में भी आप यूज कर सकते हो। G01 का यूज फीड के साथ यूज करना है, जहाँ फीड आएगी G01 के साथ, G00 के साथ फीड नहीं आती, G01 के साथ एफ कमांड जरूर आएगा। तो दोस्तों आशा करता हूं कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। और अगला वीडियो मेरा दोस्तों फानुक सीरीज की हिस्ट्री के ऊपर होगा। फानुक सीरीज कब से चला और आज तक उसमें क्या-क्या परिवर्तन हुए वो सारे के सारे उस वीडियो में बताऊंगा। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद, शुभ रात्रि।